असली नोट का कतरन फेंका किसी ने सड़क पर, देखने वालों की फटी रह गई आँखें। कहाँ से आया नोटों का बोरी भर कतरन? यूपी में किसके नोटों को चूहे ने कुतरा? काली कमाई का काला धन लगा ठिकाने, या अब आया असली नोटों को कतरने वाला चूहा बाहर? बीस सड़क बोरी भर नोटों की कतरन 150 500 के नोट, इतना पैसा किसके पास हुआ? नोट ही नोट, मगर काम के नहीं बल्कि कुतरे हुए। बीस सड़क पर बोरी भर नोटों का कतरन देख लोगों की आँखें फटी की फटी रह गई। 150, 510, 20 रुपए के नोट, जिन्हें चूहों ने नहीं बल्कि आदमी ने कुतरा है, ऐसा प्रतीत हो रहा है। अब सवाल है, इतने पैसे किसके पास हो गए जो नोटों को कुतर कर ठिकाने लगाने की ज़रूरत पड़ गई? ये नोटों का कुतरन मिला है कानपुर के अरोल थाना क्षेत्र के मेडुआ गाँव के पास ओवरब्रिज पर। यहाँ नोटों के कतरन को देख भारी भीड़ इकट्ठा हो गई। नोटों के कतरन का ढेर मिलने की सूचना पर पुलिस भी पहुँची और नेता भी पहुँचे। नेता ने काली कमाई का सबूत बताया नोटों के कतरन के ढेर को, तो पुलिस आगे की जांच में जुट गई। ये नोट ब्रिज के पास बाहरी तरफ़ पड़े हुए थे, जिसमें 10 रुपये से लेकर 500 रुपये के नोट है। नोटों को काटकर सड़क के किनारे फेंक दिया गया है। नोट इस तरह से कुतरे गए हैं कि इसकी कीमत का अंदाजा लगाना भी मुश्किल है। वैसे नोट में एक खास तरह की केमिकल लगी होती है, वहीं वायर भी होती है, जिसे भी बेहद शातिर अंदाज में खराब किया गया है ताकि नोट की कीमत का अंदाजा न लगाया जा सके। पुलिस के मुताबिक सड़क के किनारे नोटों की कतरन का ढेर लगा है। इस नोटों को इतनी बारीकी से कतरा गया है कि इसे गिन पाना आसान नहीं है। नोटों में लगा वायर भी पूरी तरह से नष्ट करने की कोशिश की गई है ताकि धनराशि का सही से आकलन न किया जा सके। वहीं एक्सपर्ट की माने तो नोटों में एक खास तरह का केमिकल भी लगा होता है, जिससे इसकी ठीक से पहचान की जा सकती है, मगर यहाँ भी संभव नहीं लग रहा है। नोट इतने अधिक ज़रूर है कि इसके कतरन को बोरी में भरकर जांच के लिए ले जाया गया है। सभी कतरन को बोरियों में इकट्ठा कर सुरक्षित कर दिया गया है। नजदीकी एसबीआई बैंक से टीम बुलाकर नोटों की जांच की भी कोशिश की जा रही है। अब आरबीआई की फोरेंसिक टीम ही इन कतरन वाले नोटों की सही पहचान कर इनकी अनुमानित कीमत बता पाएगी। इस जांच में सीसीटीवी की भी मदद ली जा रही है। देखा जा रहा है आसपास के सीसीटीवी कैमरे में नोटों के कतरन को सड़क पर डालने वाले का पता लगाया जा सके। इस मामले पर एसडीपीओ वीरेंद्र द्विवेदी ने बताया कि पुलिस को सड़क के किनारे नोटों की कतरन मिली, हमने आरबीआई को इसकी जानकारी दे दी है। कहा जा रहा है काली कमाई का काला धन छुपाने के लिए ये किया गया है। नोटों के कतरन मिलने के बाद यूपी में राजनीति भी तेज हो गई है। नोटों के कतरन मिलने की सूचना मिलते ही सपा नेत्री और पूर्व विधानसभा प्रत्याशी रचना सिंह मौके पर पहुँच गई। रचना ने सबसे पहले नोटों के कतरन के साथ वीडियो बनवाया, जिसका वीडियो वायरल है। इसके बाद उन्होंने नोटों के कतरन को भ्रष्टाचार का पुलिंदा करार दिया। अब नोटों के कतरन को लेकर राजनीति गर्मा गई है। देखना है नोटों को कतरने वाला कौन है, क्या जांच में ये सामने आ पाता है। हालाँकि बेहद होशियारी से नोटों को काटा गया है।